बिहार के इस रेलबे ड्रैबर के कारणामे ने रेलबे विभाग को चौकाया नसे की लत ऐसी कि ड्रैबर ने बीच ट्रैक पर रोक दी ट्रेन और चला गया सरापी ने घंटों परेसान रहे यात्री सानकारी मिलने के बाद ड्रैबर को खोसने निकला रेलबे विभाग आपने हैबी ड्रैबर्स बाले कई मिम्स तो देखा होगा कई तो इस अधार पे बनाये जाते हैं जिन्होंने अपने ड्रैबिंग के छेत्र में कुछ अजूबा हरकत किया होगा लेकिन आज जो वीडियो हम आपको दिखाने बाले हैं उसमें आप देखेंगे कि कैसे रेलबे के ड्रैबर्ने अपने सराप की तलब को धूर करने के लिए पूरी की पूरी ट्रेन भी बीच ट्रैक पर खड़ी कर दी और चला गया सराप पीने जी हाँ आपने बिल्कुल शही शुना अस्क्रीन पर जो दीख रहा सक्स है महानुभाव है 05-278 के सहायक ट्रैबर करमबीर सिंग जादब इन्होंने ऐसा कारनामा कर दिखाया है कि साइद पूरे देश तो क्या पिश्व में भी किसी ने ऐसी कलपना नहीं की होगी इस महानुभाव के कारनामे की चर्चा आज पूरे देश भर में हो रही है एक ऐसे राज में जहां सराप पिना कानूनी अफराद है जी हाँ आपने सही शुना और शमझा यह अजूबा घटना घटित हुआ है शुशासन बाबू के राज बिहार के समस्तिपूर जिले में हम आपको पूरी घटना बताएं लेकिन आप यह पहले बीडियो देखिए दरासल समस्तिपूर के खगड़िया रेलवे खंड के हसनपूर रोड अस्टेशन सुन्य 5278 के सहायक ट्रैबर करमबीर सिंग यादब ट्रेन को अस्टेशन पर छोड़ कर शराप पी ने चला गया करमी के कारण यातरी एक घंटा तक प्रेसान होते रहे फिर उन्होंने अस्टेशन पर जम कर हंगा माक उसके बाद रेलवे पर सासन को मामले की जानकारी हुई तो उन्होंने ड्रैबर को खोजना सुरू कर दिया ड्रैबर नसे की हालत में सड़क पर लेटा मिला उसने इतनी ज्यादा सराप पीली थी कि बह बहोस हो गया इसके बाद रेलवे ने दूसरे चालक के साथ ट्रेन को रवाना किया पुलीश ने आरोपी को गिरपतार कर लिया अब सवारी ट्रेन हसनपुर रोड अश्टेशन पर 5 बचकर 41 मिनट पर पहुँचकर खड़ी हुई उसी शमय राजधानी ट्रेन के क्रोसिंग का भी शमय हो चुका था जिससे सवारी ट्रेन को रोक दिया गया था डाउन राजधानी ट्रेन के पास होने पर सवारी ट्रेन 05-278 को जाने का सिगनल दिया गया लेकिन उसका सहायक चालक करंबीर सिंग जादा कायब था जिसके बाद उसकी खोजबीन शुरू हो गई उसे नसे की हालत में अश्टेसन के बाहर शालक पर लेटा हुआ पाया रेल पुलीश उसे उठा कर थाने ले गई उसके बाद पास से सराब की बोतल भी मिली रेल थाना धक्ष ने बताया कि 375 एमल बोतल में आदी सराब थी पहले से ही सराब पी रहा था ट्रेन के रुकने पर और पीने के लिए ट्रेन से उतर गया था